दोस्तों ऐसा क्या हुआ जब नवरात्री के दिन सोयम बजरंगली को आना पड़ा मातरुगा के एक सच्चे भक्त को बच्छाने ये सच्ची घटना जिसने ये सावित किया कि सच्च में आज भी इस प्रित्वी पर अगर कोई देव सच्चे भक्तों की रक्षा करते हैं तो वह कोई और नहीं बलकि सोयम बल्शाली पवन पुत्र हनुमान जी हैं जिनकी गाथा सुन्य मातर से ही बड़े से बड़े संकट भी समाप्त हो जाता है तब ही तो कहते हैं बुद्धी हीं तनुझानिके सुमिरो पवन गुमार बल बुद्धी विद्यादे हुमोही हरो हुकलेश भिकर अर्थार्थ हे पवन गुमार मैं आपको सुमिरन करता हूँ आप तो जानते ही हैं कि मेरा शरीर और बुद्धी निर्बल है मुझे शरीर बल सत्पुद्धी और ग्यान दीजी और मेरे दुखों और दोशों का नाश कर दीजीए दोस्तों आज की ये सची कहानी हमें भेजी है ओडिशा के भुवनेशुर के रहने वाले मनोज पांडा जी ने दोस्तों ये बाद सन 2010 की है जब मरोज जी को नौकरी करने भुवनेशुर के बाहर राव केला के समीब एक छोटे से गाउं में चाना पड़ा यहां उनकी नौकरी एक स्टील प्लांट में लगे हुई थी जहां उनकी नौकरी बहुत अच्छी चल रही थी और यहां आये हुए उन्हें कुछ ही दिन हुए होंगे कि उन्हें घर के पास में दो परिवारों के बीच काफी जगड़ा हो गया दोनों ही उनके पडोसी थे एक मेरे घर के सामने रहते थे और दूसरा बगल वाले घर में मामला इतना बढ़ गया था कि दोनों में हात अपाई होने लगी पडोसी होने के नाते हम सभी लोगों ने उन दोनों भाईयों को समझाने के लिए उनके घर तक गये जिसके बाद हमें भी यही उमीद थी कि शायद अब ये लोग लड़ाई नहीं करेंगे पर हमें क्या पता था कि उन दोनों भाईयों के मन में क्या चल रहा था तब ही तो अब वो जो होने वाला था उसे सोच कर आज भी मेरा रोम रोम खड़ा हो जाता है हाँ दोस्तों अगली सुबा जब मैं सोक है उठा रहा था मैंने देखा कि कुछ लोग मेरे घर का गेट बजा रही है जैसे ही मैंने गेट खोला तो उन सभी लोगों ने मुझे पकड़ लिया और मुझे पुलिस थाने ले जाने लगे जब मैंने उनसे कारण पुछा तो उन् दोनों भाई ही थे जिनोंने मेरे खिलाव करत एफ आई यार कर दी थी उन पुलिस वारण ने नहीं मुझे खाने के लिए कुछ दिया नहीं पीने के लिए मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं कैसे इस मुसीवत से अपने आपको बचाओं बस मेरी उमी में तभी एक व्यक्ति जो कि अपने साथ एक वकील को लेकर थाने में मेरी मद करने आये और उन्होंने मुझे पुलिस थाने से चुड़वा दिया पूछने पर पता चला कि ये इस एरिया के विदायक है जब मैंने उन व्यक्ति से पूचा कि आखिर उन्होंने मेरी मद क्य की तो उनने मुझे बताया कि उनके सपने में सोयम साक्षात बचरंग बली ना कर धर्शन दिये उन्होंने आसवाशन दिया कि मरोज नाम का एक भक्त है जो की बेकसूर है उसे पुलिस ने थाने में बंद करवा रखा है उसकी मदद करो और उसे पुलिस के चंगुल से छुड करने और मुझे चुड़वाने पुलिस थाने आ गए दोस्तों अगर मैं व्यक्ति मुझे चुड़वाने थाने में नहीं आता तो शायद मुझे कहीं और तिनों तक थाने में रहना पड़ता जिसका सबसे बड़ा कारण था कि यहां मुझे कोई नहीं जानता था नाहीं मे अच्छी लगी है तो लाइक करें इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से स्यादा शेयर आवजिए करें मिलें इंगली बार एक नई खास वीडियो के साथ अब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद